एक millionaire की suspicious date हो जाने के पाद, सारे लोग उसके property की पीछे थे एक insurance के investigator ने investigation स्टार्ट की और सब कुछ चीज़े सामने आने लग जाती है actual killer कौन था, date की पीछे क्या mystery थी, यह आज की movie Wild Thing 2 में हम देखेंगे actual में part 1 और part 2 में कोई भी relation नहीं है, फिर भी आप अगर part 1 देखना चाहते हो तो इसकी link मैंने description में डाल दिया है, अगर आप कोई वीडियोच रखता है, तो please इससे like और comment जरूर कर दीज़ेगा यह movie अलग-अलग twist and turns के साथ आती है, तो अंदर इस वीडियो को जरूर देखेगा अपीना खिस दरी के explanation स्टार्ट करती है, movie स्टार्ट होती है और हमारे main character जिसका नामे Britney एक crocodile के lake पर आई हुई थी Actually, अभी-अभी उसकी मदर ने इसी lake में suicide की थी, वो अपनी मदर को मिस करती है, तो इस जगाँ पर आकर उसे याद करती है इसके बाद वो अपनी school में आई, यहाँ पर कुछ police officers थे, जो सारे student को कुछ information देना जाते थे Detective Morris ने सबसे का, कि आपको party करनी चाहिए, पर कुछ limit में, इसमें अगर आपने substance abuse किया, यानि कि drugs विगरा किया, तो इसके अंजाम बहुत ही गलत हो सकते है उसने एक doctor भी लायर हुआ था, doctor का नाम था Jillian, जूलियन सबको बताता है कि किस तरीके से, drugs की वज़े से लड़कों की date होती है इसके बारे में वो details दे रहा था, सबको डराने की कोशिश कर रहा था, यहाँ पर student उसका भी मजाग उड़ाते है student में एक लड़की थी जो हमारी और एक main character है, इसका नाम है Maya Maya जूलियन से पुछती है कि जब किसी की date board मिलती है, तो उसके identification आप कैसे करते हो जूलियन दे उसे कहा कि हम उसके dental record से करते है आज किसी भी student का lecture सुनने का mood नहीं था, क्योंकि आज लटकियों का volleyball का match है और सारे लोगों को वही देखना था, यह match होता है और इसमें Britney खेल रही थी और उसी ही वज़े से वो match जीत गया, अब इसका celebrate करने के लिए सारे लोग Britney की घर पर आते यहाँ पर सारे लोग बहुत जादा enjoy कर रहे थे, Britney ज़रा वरीड थी कि अगर उसके घर का कोई नुकसान हुआ तो उसके stepfather उस पर बहुत जादा गुसा होंगे, घर में अलग-अलग cameras लगे थे, तो इससे वो सब पर नज़र रगती है एक लड़का उसकी मदर की photo पर draw करने लग गया था, उस पर गुसा हो गए, उससे रोकने की कोशिश कर दिया वो कितना भी try करे फिर भी इस party को रोक नहीं सकती थी वो अपसे डोकर अपने room में चले गए, पर वहाँ पर माया थी मया उससे गुश्टिक मुझे एक बात बताओ, तुम्हारी मदर ने इस मिलिनेर से शादी क्यों की सब को पता था, इसके बहुत सारे चक्कर थे, क्या सिर्फ पैसो के लिए अगर यही बात थी, तो तुम भी किसी मिलिनेर के साथ शादी कर लो तुमें कभी भी किसी भी चीज की वरी करने की ज़रूत ने पड़ेगी एक्च्वल में स्कूल में एक दुसरे को हेट करते है इन दोनों में जगड़ा हो गया और माया यहाँ से चली जाती है थोड़ी दिर में बृटनी के स्टेफ फादर जिनका नामे नाइल्स एक घर पर पहुँच गया यह जल्दी से सब को घर से निकाल देते है वो बृटनी पर गुसा थे तो कहते है तुम भी तुमारी मदर की तरह बहुत घटिया हो आज रात बृटनी अचनक से बाहर से कुछ आवास सुन दिये तो उसकी नीन खुल गई उसने जाकर अपने सेकुरिटी कैमेरेस चेक किये वहाँ पर वो देखती है नाइल्स को एक आदमी धमका रहा था नाइल्स को मार कर वो आदमी चला गया तो बृटनी नाइल्स के पास आई वो उसे बुछ थी कि वो था कौन पर नाइल्स उसे कुछ भी नहीं बताता नाइल्स ने उसे का कि अब मैं दो-तीन दिनों के लिए बाहर जाने वाला हूँ पर क्या मैं तुम पर ट्रस कर सकता हूँ पिटनी कहती है कि अफकोस आप कर सकतो और वो उने डाड बुला तिया पर नाइल्स ने क्लेर किया कि मैं तुमारा स्टेफ डाड हूँ कल रा जो भी हुआ था ये पिटनी हमने फ्रेंड को बताती है वो नाइल्स के लिए बहुत ही वरीर थी तब इस स्कुल में उसे प्रिंसिपल के ऑफिस में बुलाया जाता है और यहाँ पर दो डिरेक्टिव से उसे बता चला कि नाइल्स का प्लेन क्रैश हो चुका है उसे बहुत बुरा लगा क्योंकि इस वर्ल्ड में सिर्फ नाइल्स उसका खैल रखता था अब जहाँ पर प्लेन क्रैश होगरा हुआ था इसकी इंवेस्टिगेशन चल रही थी वो ही बर एक डिरेक्टिव आता है इसका नाम में टेरेंस टेरेंस एक्चुल में इंशॉरंस का इंवेस्टिगेटर था नाइल्स के नाम पर टू मिलियन डॉलर्स की पॉलिसी थी तो एक्चुल में क्या एक्चिडन्ट था क्या उसे किसी ने मारने की कुशिश की थी इसी को investigation करने के लिए Terrence वा आया हुआ था वो इसके बारे में Morris से बात करता है पर Morris ने उसे clear कर दिया यह सिर्फ एक accident है इसमें जाला deep जाने की ज़रुवत नहीं है Terrence Morris से कहता है कि चीज़े simple लगती है पर उतनी simple होती नहीं Terrence हर एक चीज़ पर शक करता है Accident की investigation में ने पता चला कि plane में कुछ rats थे इन rats ने plane की wiring को cut कर दिया था तो इसी वज़े से accident हुआ है Morris को शक जाता है कि किसी ने करवाय हो सकता है तो इसी के बारे में बात करने के लिए वो Britney के पास है उसे accident के पीछे का reason बताता है और पुछता है क्या Niles के कोई दुश्मन थे क्या कोई कर सकता है Britney अपने friend के साथ थी तो friend ने कहा कि उसे उस रात के बारे में बताओ Britney बता थी कि Niles को धमगाने के लिए का आदमी आया हुआ था उसे उस आदमी का security footage Morris को दे दिया इसके बात Britney के lawyer Niles जी इस company में काम करता था उस company के lawyer इन सब में एक meeting होती है Niles के will को लेकर meeting थी इसमें Britney को बता चला कि Niles ने Britney के लिए सिर्फ 25,000 dollars a year इस तरीका का plan create किया है वो इतने कम पैसो में सही से जी नहीं सकती है वो disturbed होके वो पुछती है क्या कोई और plan नहीं company के lawyer ने का कि उसके सारी property अब एट trust को चली जाएगी अगर उसका proper बेटा या बेटी होता तो सारी property उसे जाती इन सारी चीज़ों को कल finally judge के सामने finalize किया जाएगा इसके बाद Nixon में हम देखते हैं कि जब Terrence को rat के बारे में पता चला तो इसके बारे में और भी information निकलवाने की वो कोशिश करता है Britney के father का accident उनकी wheel इन सारी चीज़ों के बारे में स्कूल की newspaper में लिखा जा रहा था माया भी इस पर काम कर रही थी तो उसे पता चला कि अगर नाइल्स का कोई बेटा या बेटी होते है तो सारी property उसे जाती उसे फिर एक idea आता है आज director Morris को जो आदमी नाइल्स को धमकाने के लिए आया था उसके बारे में एक lead मिली अगली दिन जब सब कुछ finalize करने के लिए Britney court room में पहुची तो वहाँ पर बहुत सारे लोग थे अंदर जाने के बाद उसे पता चलता है कि Maya कहे रही थी कि actual में नाइल्स उसके father थे Britney इस बात पर बहुत जादा गुस्सा हो जाती है court में उस पर हमला करने की कोशिश करती है इस बात से judge दंग आके और अगली दिन वो hearing करने का decide करती है इस सब के बारे में Terrence को भी पता चल गया अगली दिन कोड में Maya ने कहा कि मेरी मदर नाइल्स के लिए काम क्या करती थी वो पहले तो उसे एगनोर करता था पर एक दिन उसके साथ वो intimate हो गया इसके बाद मेरी मदर pregnant हो गई थी नाइल्स ने उसे abortion करने के लिए बहुत सारे पैसे दी है मेरी मदर Christian थी तो उसने abortion नहीं करवाया नाइल्स ने मेरी मदर को बहुत सारे लेटर्स लिए थे ये सारे लेटर्स Maya Code में सब्मीट कर देती है जज ने देखा और वो कहते है हम अब DNA टेस्ट करवाएंगे इस DNA टेस्ट को परफॉर्म करने वाले डॉक्टर का नाम था जूलियन ये वही डॉक्टर है जो पहले इनके स्कूल में आया था टेरेंस आकर फिस जूलियन से भी मिल लेता है कहता है रिजल्ट आने के बास सबसे पहले मुझे ही पता ना आज रात बिटनी जब घर पर आई तो नायल्स को जिस आदमी ने धमका हुआ था वो ये आदमी बिटनी को भी धमकाता है कहता है नायल्स के मर जाने के बाग उस पर जो हमारा 7 मिलियन डॉलर्स का लोन था ये गायब नहीं हो जाता अब इस सारे पैसे तुम्हें पे करने पड़ेंगे बिटनी इस बात से बहुत जादा डर गई थी अगली दिन कोड में DNA टेस्ट का रिजल्ट बताय जाता है तो इसमें पता चला कि माया ये नायल्स की बेटी है सारी प्रॉपर्टी अब उसे मिल जाएगी बिटनी इस बात से बहुत जादा अपसेट थी पर रात में जब उसने टिवी ओन किया तो जो आद में उसे धमकानी के लिए आया था उसे डिरेक्ट टू मॉरीस ने अरेस्ट कर लिया आया फाइनल उसे कुछ रहत मिलती है रात में टेरेक्ट रैट्स के डॉक्टर के पास आया उसे उसे पता चला कि जो रैट प्लेन में थे ये अलग नसल के रैट्स थे ये अपनी दादों से किसी भी चीज़ को तोड़ सकते थे ये बहुत उचाई से भी गिए फिर भी जिन्दा रहते थे मतलब इनकी survival skill बहुत ही अच्छी थी टेरेंस कंफर्म हो जाता है कि नायल्स को मारने का एक किसी ना किसी का तो प्लान था इसे के बैरलल में हम देखते है कि बिटनी से मिलने के लिए माय आई ये दोनों मिलकर celebrate कर रहे थे ये दोन एक दुसरे को किस करने लगते है तब ही वहाँ पर जूलियन आया जूलियन कहता है कि अब तक हमारे पास पैसे आये नहीं है हमें सावधान रहना पड़ेगा इसका मतलब है ये तीनों के तीनों इस प्लान में शामिल थे जूलियनी डिने टेस्स का इंचाज था तो इसलिए वो फेक रिजर्ट लाव सकता था नायल्स के कंपनी की वज़े से बृटने को कुछ भी प्रॉपर्टी नहीं मिलती तो यही प्रॉपर्टी पाने के लिए उसने माया के साथ मिलकर डॉक्टर जूलियन के साथ मिलकर इस सारा प्लान किया था इस विक्टरी को सेलिबरेट करने के लिए यह तिनों इंटिमेट हो जाते है अगले दिन बृटनी अपनी मदर को याद करने के लिए लेक पर आई हुई थी पर टेरेंस वहाँ पर पहुँच आता है वह अपने आपको इंट्रडूस करवाता है कहता है तुम्हारे फादर की डेथ रैट्स की वज़े सुई थी क्या तुम्हारे घर में रैट्स की कोई प्रॉलम्स है वो से अलग-अलग वेशन पूछ रहा था इन सारे क्वेशन की वज़े से ब्रिटनी ज़रा प्रेशर में आगे वो जल्दी से स्कूल आई और माया से वो बात करती है वो बहुत ज़ादा डर चुकी थी माया उसे कहती है कि टेरेंस को कोई भी पता नहीं है तुम्हें डरने की कोई भी ज़रूद नहीं है आपको कंट्रोल में रखो और सोचो कि हमें 70 मिलियन डॉलर मिलने वाले है वो फिर उसके साथ इंटिमेट होने लग गे टेरेंस ने एक्च्वल में जूलियन का पीछा किया था उसे इन दोनों के बारे में पता चल जाता है वो जब इन दोनों को देख रहा था तो अचानक से एक आदमी ने पीछे सी उस पर गन लगा दी टेरेंस उसे कहता है कि मैं इंशॉरंस का इन्वेस्टिकेटर हूँ माया को बहुत सारी प्रॉपरिटी मिलने वाली है तो इसे को में इन्वेस्टिकेट कर रहा था वो आदमी कहता है कि माया के फादर तो इतने अमेर नहीं थे और उन्हें मरे हुए एक साल हो चुका है अब माया को क्यों पैसे मिलेंगे इसमें टेरेंस इंटरेस्टेड हो गया पुछता है उसके फादर की ग्रेव कहाँ पर है वो जाकर उसे देख आया वावर उसने नोटिस किया कि इस ग्रेव को अभी-भी डिक किया गया था अगली दिन माया की नाइल्स की कमपनी के लॉयर के साथ मिल जाते है वो बहुत जादा खुश थी तब उसने डारेक्ली ब्रिटनी को कॉल कर दिया वो गयती है कि जूलियन बहुत जादा डर रहा था हमें उसके बारे में कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा उसने उसे एक लोकेशन दी जहाँ परे दीनो रात में मिलने वाले हैं ब्रिटनी और माया वहां मिले और माया के हाथ में गन थी माया ब्रिटनी से कह रही थी कि हमें जूलियन को मारना पड़ेगा वरना वो कुछ ना कुछ तो गड़बर कर देगा जूलियन एक्चुल में हारवर्ट से मेडिकल डॉक्टर बना हुआ था पर अपनी ड्रक्स की आदत की वज़े से उसकी सारी क्रेडिविलिटी चली गई थी फिरसे इसी वज़े से वो कड़बड कर सकता है तो इसी वज़े से माय उसे मारना चाहती थी जब जुलियन वहाँ पर पहुचा तो उसे शूट करने की वो कुशिश करती है वह बिटनी ने उसे बचा लिया जल्दी से वो बहाँ से भागने लग गया उसे लग रहा था कि बिटनी भी उसे मारने की कुशिश कर रही है तो जुलियन ने उसे पीछे से पकड़ लिया उसे मार रहा था तब ही माय उसे शूट कर देती है बिटनी इस बात से बहुत जादा डिस्टब हो गई थी माय उसे समझाती है तुमारी मदर की सुसाइट को हम इस तरीके से जायर नहीं होने दे सकते है ये दोनों फिर जुलियन की बौडी को जिस लेंग में बहुत सारे क्रोकोडाइल से यहाँ पर डालने वाले थे पर अचानक से उन्हें पुलिस की आवाज आती है रात में हर जगा पर घुमते होए एक पुलिस आफिसर यहाँ आया हुआ था माय उससे बात करती है उससे पुछता है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो माय ने कहा कि मेरे फ्रेंज के साथ में यहाँ आय हुई थी वो मुझे यही छोड़कर चले के बिटनी जूलियन की बाड़ी को काड़ने वाली थी पर जूलियन अभी भी थोटा सा जिंदा था वो बिटनी को मारने की कोशिश करता है तो बिटनी जूल से चलाती है उसने फाइनली जूलियन को पुरी तरीके से मार डाला पर इस सारी चीज़े पुलिस ऑफिसर ने सुन ली थी वो आसपास जूनने की कोशिश करता है पर उसे कोई भी मिलता नहीं फाइनली वो माया को घर तक लिफ्ट दे देता है अनली बिटनी जूलियन के बॉड़ी को ठिकाने लगा देती है उसकी गाड़ी छोडने के लिए उसकी घर तक पहुँझ गए टेरेंस भी केस की इन्वेस्टेशन करता करता जूलियन के घर पर पहुझ गया था उसने बिटनी को देखा तो बहुत ही सस्पिजियस थी उसके फेस पर खून था बिटनी के घर पर जाने के बाद उसने जूलियन के गाड़ी को चेक किया टायर्स पर उसे मर्ड मिला उसने figure out कर लिया था कि चुलियन की body के साथ बृटने ने क्या किया होगा वो अगली दिन लेक के पास डिरेक्टिव मौरिस को बुलाता है सारी चीज़े चेक करने के लिए कहता है डिरेक्टिव ने सारा लेक देखा पर उन्हें कहीं भी body नहीं मिलती वो अब टेरेंस पर बहुत ज़्यादा गुसा था उससे कहता है मेरा time waste मत करो और जल्ली से इस town से निकल जाओ टेरेंस figure out नहीं कर पाता कैसा हुआ कैसे वहाँ पानी में उसने एक full के plant को notice किया actual में plant इस तरीके से था कि उसके आस पास की सारी चीज़े उस सक कर लेता है आस पास कुछ भी चीज़े नहीं बच्चती इसी तरीके से जुलियन की body भी उस plant ने सक कर ली थी टेरेंस ने बहुत कुशिश की फाइनले उसे जुलियन के blood के cloth मिल गए वो फिर रात में Britney और Maya के पास आया वो कहता है कि तुम्हारा plan तो बहुत अच्छा था पर फिर भी तुम पकड़े गए टेरेंस इन दोनों को blackmail करता है कहता है कि अब मुझे half पैसे चाहिए वरना मैं सारी चीज़े डेट टू को बता दूँगा ये दोनों मान ने रही थी पर टेरेंस ने सास्च में डेट टू को call लगाया तो वो मान जाते है मायो से कुछ थी है कि सारी चीज़े तुम सिर्फ पैसो के ले कर रहे थे टेरेंस कहता है कि मैं दस साल से इस काम को कर रहा हूँ पर मैंने सिर्फ एक की चीज़ देखिया कि अमेर लोग अमेर होते जाते है मुझे इससे कुछ भी बेनिफिट नहीं होता इनकी जब एक कनवरसेशन हो रही थी तब हम नोटीस करते है बिरिटनी ये सारी चीज़े रेकॉर्ड कर रही थी वो थोड़ी देर में इनके पास आई पर उसके पास गन है टेरेंस बहुत ही डर गया था वो कहता है कि प्लीज ऐसा मत करो बिरिटनी ने गोली चला कर माया को मार डाला टेरेंस बहुत ही शौक में था बिरिटनी उसे कहती है अगर तुम अपने पैसे पाना चाहते हो तो इसके लिए तुम्हें काम करना पड़ेगा ये माया की बॉड़ी गाड़ी में डालते है और इसको ठिकाने लगाने के फिर से लेक पर जा रहे थे सिगनल पर आने के बाद टेरेंस के गाड़ी के पीछे एक पुलिस की गाड़ी आई वो बहुत ही डर चुका था इस मोके का फाइदा उठा कर बिर्टनी गाड़ी से निकल कई वो एक फोन बूद पर जा कर पुलिस को इनफर्म कर देती है जो बाते टेरेंस और माया कर रहे थे ये सारी बाते बृतनी ने रिकॉर्ड की थी और इसकी टेप पुलीस टेशन में भीज़ दी है इसे साफ साफ पता चल जाता है ये टेरेंस नहीं माया का मर्डर किया है टेरेंस ने सब कुछ बाते समझाने की कोशिश किये तो उसके कोई भी नहीं सुनता तभी हम देखते है कि टीवी पर नायल्स की बारे में निउस आई हमें पता चलता है कि नायल्स पर सेवन मिलें डॉलर्स की डेप थी और ये पैसे भी उसने कुछ गुंडों से लिये थे टेरेंस को अफशाग गया कि शायद नायल्स अभी भी जिन्दा है बैचारी की बात कोई भी नहीं सुनता हम डायरेकली ब्रिटनी को प्लेण में देखते है और प्लेण में नायल्स था एक्च्वान में प्लेण में जो बॉड़ी पुलिस को मिली थी ये माया के फादर की थी जिनकी डेथ एक साल पहले हो चुकी थी ग्रेव में से उनकी बॉड़ी को निकाल कर उन्होंने प्लेण में डाल दिया था ये सारा जो प्लेण था ये नायल्स और ब्रिटनी ने मिल कर किया था नायल्स अपने कमपनी की वज़े से सारी पैसे ब्रिटनी को नहीं दे सकता था और इसके opposite उस पर 7 million dollars का गुंदों से लिया हुआ लोन था उसकी जान खत्रे में थी इसी वज़े से उसने सारा प्लान किया वो बृटनी पर बहुत जादा खुश हो जाता है बृटनी भी अब अपना सारा record लेयर करना जाती थी अगर सबको लगा कि वो भी मर चुकी है तो उ बृटनी ने अपना parachute उसे दे दिया नायर्स कहता है कि तुमारी मदर इतनी smart नहीं थी पर तुम बहुत smart हो जब वो plane में से कुदने वाला था तो बृटनी कहती है पहला parachute जो मैंने तुमें तुमें वही पहनना चाहिए था वो उसे लाद मारकर plane से नीचे गिरा देती है उ स्लोली स्लोली सारे लोगों को इनने रिक्रूट किया था अब फाइनल एक new country में जाकर ये दोनों enjoy कर रहे थे लास्स सीन में हम देखते है कि बृटनी ने अपनी मदर के लेक drink लाया मदर कहती है कि ये drink ज़रा strong है बृटनी के look से हमें पता जलता है कि उसने अपनी मदर को भी मार डाला यही इसी मुमेंट पर यह movie इंडर हो जाती है movie के according पैसों के लिए वर्ल में हम किसी को भी trust नहीं कर सकते है तो इसी के साथ आज का वीडियो हम खतम करते हैं अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को like कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आता रह किया झाल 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 झाल